हाँ यस, सभी लोग तैयार? Three two one start. किशोर न्याय अधिनियम 1986 के लगभग तेरह वर्षों तक क्रियान्वयन में रहने के पश्चात यह पाया गया कि इस कानून को और अधिक व्यापक और प्रभावी बनाए जाने की आवश्यकता है। विराम। इस अवधि में निरंतर बढ़ती जा रही किशोर अपराधियों की संख्या तथा उनकी समुचित देखरेख और सुरक्षा की अव्यवस्था के कारण उक्त अधिनियम के स्थान पर एक नया किशोर न्याय अधिनियम लागू करने का निर्णय लिया गया। विराम। अतः किशोर न्याय अधिनियम 1986 को निरसित कर किशोर न्याय अधिनियम 2000 प्रवृत्त किया गया है। विराम। इस अधिनियम का मूल उद्देश्य किशोर अपराधियों को न्याय सुनिश्चित कराने के साथ साथ निराश्रित बालकों एवं किशोरों की उचित देखरेख और संरक्षण की व्यवस्था करना है। विराम पैरा। भारत के संविधान के विभिन्न उपबंध, जिनमें अनुच्छेद पंद्रह का खंड विदिन ब्रैकेट तीन तथा अनुच्छेद उनचालीस के खंड का समावेश है। विराम। राज्य पर यह प्राथमिक दायित्व अधिरोपित करते हैं कि बालकों की समस्त आवश्यकताओं की पूर्ति की जाए और उनके आधारभूत मानवीय अधिकार पूर्ण रूप से संरक्षित हों। विराम। उल्लेखनीय है कि सन 2000 के किशोर न्याय अधिनियम के प्रवृत्त रहते समय बालकों तथा अपचारी किशोरों से संबंधित अनेक समस्याएँ सामने आई, जिनमें बाल गृहों या सुधार गृहों में कुव्यवस्था तथा रहवासियों का शोषण, अपर्याप्त पुनर्वास योजनाएँ, किशोरों के लंबित प्रकरणों में विलंब, गोद लेने संबंधी व्यवस्था का दुरुपयोग, बच्चों की अवैध खरीद फरोख्त आदि प्रमुख थीं। विराम पैरा।
यथास्थिति केंद्रीय सरकार, राज्य सरकारें, बोर्ड और अन्य अभिकरण इस अधिनियम के उपबंधों को क्रियान्वित करते समय निम्नलिखित मूलभूत सिद्धांतों द्वारा मार्गदर्शित होंगे। विराम। सभी मनुष्य के साथ गरिमा और अधिकारों में समान बर्ताव किया जाना चाहिए। विराम। प्रत्येक बालक को सुने जाने का और उनके हितों को प्रभावित करने वाली सभी आदेशिकाओं और विनिश्चयों में भाग लेने का अधिकार प्राप्त है और बालक के दृष्टिकोण को बालक की आयु और परिपक्वता को सम्यक ध्यान में रखते हुए विचार किया जाना चाहिए। विराम। सर्वोत्तम हित का सिद्धांत कहता है कि बालक के संबंध में सभी विनिश्चय मुख्यतया इस प्रारंभिक विचारण पर आधारित होंगे कि वे बालक के सर्वोत्तम हित में हैं और बालक के लिए अपनी पूर्ण सशक्तता को विकसित करने में सहायक हैं। विराम। इसके अंतर्गत वे भी हैं जो कुटुंब और समुदाय के हैं। विराम। बच्चे राष्ट्र का भविष्य, समाज के अग्रदूत और परिवार की आशा की किरणें होते हैं। विराम। उनके समुचित विकास के लिए हर स्तर पर हर संभव प्रयास किए जाते हैं। विराम। फिर भी ऐसे बच्चों की संख्या में निरंतर बढ़ोतरी हो रही है जो खेलने और पढ़ने की उम्र में ही अपराध की अंधेरी दुनिया में प्रवेश कर जाते हैं। विराम। अपराध जगत में बच्चों के असामयिक प्रवेश का असली कारण जो भी हो, लेकिन हर देश, समाज और वर्ग में स्थिति प्रायः एक समान ही है। विराम। यह न केवल परिवार के लिए अपितु समाज एवं राष्ट्र के लिए भी गंभीर चिंता का विषय है। विराम। ऐसे बालकों को पुलिस, जेल, कचहरी आदि के वातावरण तथा पेशेवर अपराधियों से दूर रखकर उन्हें पारिवारिक माहौल उपलब्ध कराने का प्रयास किया जाता है, जिससे वे बड़े होकर आपराधिक जगत के कलुषित वातावरण। स्टॉप।